Bihar में शराबबंदी कानून अब खत्म होगा और इसकी प्रक्रिया भी अब शुरू हो चुकी है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive india. आज हम इस तीन मिनट की रिपोर्ट में आपको सारी बातें बताने जा रहे हैं कि आखिर Bihar में शराबबंदी कानून खत्म करने की प्रक्रिया कैसे चालू हो गई है और इसमें क्या-क्या काम किया जा रहा है। दरअसल आपको बताते चले कि जब से महागठबंधन की सरकार Bihar में आई है तब से ही Bihar में शराबबंदी कानून खत्म होने के आसार जताए जा रहे थे और पिछले सात महीने से हम रिपोर्टिंग के दौरान ये बात बताते रहे हैं कि शराबबंदी कानून अब Bihar में बहुत जल्द ही खत्म होगा। हालांकि बहुत सारे लोग इस रिपोर्ट को फेक भी कह देते थे, लेकिन अब उनके मुंह पर ये रिपोर्ट करारा तमाचा जैसा आएगा, क्योंकि Bihar में शराबबंदी कानून में एक खास संशोधन किया गया है और वो संशोधन जो किया गया है ये काफ़ी बड़ा संशोधन है। आपको बताते चले कि Bihar में शराबबंदी कानून लागू होने के बाद अगर किसी गाड़ी में अगर शराब अगर पकड़ी जाती थी तो उस गाड़ी को जब्त कर लिया जाता था, शराब को जब्त कर लिया जाता था और इसके साथ ही साथ उस गाड़ी मालिक को भी एफआईआर दर्ज करके उसकी गिरफ्तारी तुरंत की जाती थी। लेकिन अब इसमें भारी बदलाव आया है और मद्य निषेध विभाग के अधीक्षक संजय कुमार राय ने यह जानकारी देते हुए बताया कि दरअसल अब अगर किसी गाड़ी में अगर शराब अगर बरामद होता है तो गाड़ी जब्त कर ली जाएगी, शराब जब्त कर ली जाएगी, लेकिन उस गाड़ी मालिक के ऊपर तुरंत एफआईआर नहीं किया जाएगा। अब जांच होगी और उसके बाद उसके बाद अगर वो दोषी पाया जाता है तब उस पर एफआईआर होगी, अन्यथा उस पर नहीं होगी। आपको बताते चले कि Bihar में शराबबंदी कानून लागू होने के बाद उसमें कई सारे संशोधन हुए हैं और Nitish Kumar के लिए शराबबंदी कानून काफी महंगा पड़ा है और शराबबंदी कानून लागू होने के बाद Bihar में जहरीली शराब से सैकड़ों मौतें हुई है और उन मौतों का जिम्मेदार Nitish Kumar को बताया जा रहा है। जनाक्रोश बढ़ता चला जा रहा है और Bihar सरकार का राजस्व भी काफी घट चुका है। अब इसको लेकर जो जनाक्रोश उपजा है, अब Nitish Kumar भी इस बात को भली भांति समझ चुके हैं कि Bihar में अगर शराबबंदी कानून अगर इसी तरीके से लागू रही तो आने वाले चुनाव में उनकी पार्टी के नेताओं की जमानत जब्त हो जाएगी। अब इसी को लेकर Nitish Kumar ने शराबबंदी कानून को खत्म करने की दिशा में एक कदम बढ़ा दिया है। जहरीली शराब से हो रही मौतों पर भाजपा समेत सभी दल आवाज उठा रहे हैं और इसी का परिणाम है कि दरअसल शराबबंदी कानून में भारी बदलाव किया जा रहा है और आने वाले लोकसभा चुनाव तक 2024 तक शराबबंदी कानून में भारी संशोधन किया जाएगा और ये उम्मीद जताई जा रही है और ऐसा सूत्रों से खबर आ रहा है कि दरअसल ये कानून वहां तक सीमित हो जाएगा कि अगर पीते हुए अगर कोई पकड़ा जाएगा तो उसे सजा नहीं होगी, उसे गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। आपको बताते चले कि इसमें भारी संशोधन पहले भी किया जा चुका है और पहली बार अगर शराब पीते हुए अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपको जुर्माना लेकर के छोड़ दिया जाता है। अगर दूसरी बार अगर पकड़े जाते हैं तब आपको जेल भेज दिया जाता है। अब इस कानून में भारी बदलाव आने का संभावना जताया जा रहा है और आने वाले लोकसभा चुनाव तक या 2025 के विधानसभा चुनाव तक शराबबंदी कानून पूरी तरीके से खत्म किया जा सकता है या उसमें वैसा संशोधन अगर कर दिया जाएगा कि जैसे कि इस कानून का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। इस मामले में जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। अगर आप यूट्यूब पर अगर वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक फॉलो जरूर करें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.